आज का विचार 107.8 FM हिम्गिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज 107.8 FM हिम्गिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज पर आज का विचार अच्छा काम कभी भीकार नहीं जाता उसका इनाम हमें कभी न कभी मिलता ही है चलिए एक कहानी के जरिये समझते हैं एक दिन हरी स्कूल के बाद पैदल चल कर घर जा रहा था उसे अचानक भूख के कारण कमजोरी मैसूस हुई और उसे पता था कि उसकी माने उसके लिए घर पर खाना तयार नहीं रखा होगा वहा हताश हो गया और घर जाकर खाना मांगने लगा आखिरकार एक लड़की ने उसे एक बड़ा गिलास भर कर दूद दिया जब हरी ने उसके बदले में उसे कुछ पैसे देने चाहे तब उस लड़की ने पैसे लेने से इंकार कर दिया और उसे अपने घर जाने के लिए कहा कई वर्षों बाद वह लड़की जो अब भहुत बड़ी हो गई थी गंभी रूप से बीमार पड़ गई और ऐसा कोई न था जो उसका इलाज कर सकता था अंत में वह शहर के सबसे बड़े अस्पताल में गई जहां शहर के सर्वोत्तम डॉक्टर थे डॉक्टर नी उसका इलाज करने में महीनों गुजार दिये जब तक कि वह ठीक नहीं हो गई लेकिन उसे यहाँ भी डर था कि वह बिल का बुक्तान नहीं कर पाएगी जब अस्पताल वालों ने उसे बिल सौंपा और उसने खोल के देखा तो उस पर लिखा था एक गिलास दूद के द्वारा पूरे बिल का बुक्तान किया जा चुका है इसलिए कहते हैं अच्छाई का परिणाम हमेशा अच्छा होता है सुनते रहिए हिंगरी के आवाज आपकी अपनी आवाज